Queddle में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम 5 Majedar और jasoosi paheliyan सॉल्व करेंगे और आज इस वीडियो में 4 लोगों के लिए एक छोटा सा गिव अवे भी है जिसमें आप 300 रुपए जीत सकते हैं। गिव अवे में पार्ट लेने के लिए पहले तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से रोजधन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, तो पहले ही आपको 25 रुपए का साइन अप बोनस मिल जाएगा और फिर आप स्क्रीन में दिया कोड यूज करेंगे तो आपको और 25 रुपए मिल जाएंगे। रोजधन ऐप में आपको हर चीज के पैसे मिलते हैं। अगर आप गेम्स खेलोगे तो आपको पैसे मिलेंगे, आर्टिकल्स पढ़ोगे तो पैसे मिलेंगे और अगर फ्रेंड्स के साथ शेयर करोगे तो और भी ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अपने फ्री टाइम में आप इससे बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। तो ऐप डाउनलोड करने के बाद गिव अवे में पार्ट लेने के लिए पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और फिर नीचे कमेंट सेक्शन में पांचों paheli के जवाब आपको एक ही कमेंट में देने हैं, जो आपको वीडियो में हमेशा की तरह मिलेगा ही। और फिर रोजधन ऐप के इनवाइट एंड अर्न में जाके आपको वहां से अपना इनवाइट कोड यहाँ लिखना है। पहले 4 लोगों को मैं 300 रुपए का Paytm cash भेज दूंगा और इस गिव अवे का रिजल्ट मैं अपने Instagram पे दूंगा, तो वहां भी आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। तो रेडी हो जाइए, अभी पहली paheli से शुरुआत करते हैं। जॉन और सिद्धार्थ स्कूल के सबसे बदमाश बच्चों में से हैं। वो सबको मारते और परेशान करते हैं। एक दिन उन्होंने हद ही पार कर दी और एक लड़के कपिल को स्कूल में गलती से मार दिया, लेकिन फिर भी उन्हें कोर्ट में सजा नहीं हुई क्योंकि ये सब गलती से हुआ था। पर काफी दिनों बाद वे दोनों स्कूल में मरे हुए मिले। खून दोपहर में 2 बजे हुआ था। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के लिए वहां पहुंची और सबको पूछा कि खून के वक्त सब कहाँ थे। गार्ड कहता है, मेरी तो उस वक्त आंख लग गई थी तो मैं सो रहा था। प्रिंसिपल कहता है, मैं डेली इस वक्त गार्ड को चेक करने आता हूं तो मैं बस जा ही रहा था। टीचर कहता है, मैं तो क्लास में पढ़ा रहा था, मुझे कुछ नहीं पता। जब पुलिस उनकी बात अच्छे से सुनते हैं और उन्हें अच्छे से देखते हैं तो समझ जाते हैं कि खून आखिर किसने किया होगा। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि खून आखिर किसने किया होगा? एक बार अच्छे से सोचिए और अपना आंसर कमेंट करिए। खून गार्ड ने किया है क्योंकि उसने कहा कि वो उस वक्त सो रहा था, पर इस वक्त तो प्रिंसिपल उसे हमेशा चेक करने आता है, तो वो उस वक्त कैसे सो सकता है? और गार्ड का और उस लड़के का शक्ल काफी मिलता है, तो शायद वे रिलेटिव थे और उसने बदला लेने के लिए उन दोनों को मार दिया।
अगली paheli, इन मैचस्टिक्स को ध्यान से देखिए, इससे एक ग्लास बनी हुई है। क्या आप इनमें से कोई 2 मैचस्टिक्स को हिला के इस ग्लास को उल्टा कर सकते हैं? एक बार अच्छे से सोचिए और अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसे आप ऐसे उल्टा कर सकते हैं। अभी अगली paheli, 3 दोस्त एक आइलैंड पे घूमने जाने का प्लान बनाते हैं। तो वे बोट से आइलैंड पे जाने लगते हैं। वे आइलैंड पे पहुंच तो जाते हैं, पर उनका सामान सब पानी में बह जाता है। वे सभी आइलैंड में खाने के लिए कुछ ढूंढने जाते हैं, तो उन्हें वहां पे 5 केले मिलते हैं। अब प्रॉब्लम ये आ गई कि वे तो 3 लोग हैं, तो वे 5 केला एक दूसरे में कैसे बांटेंगे? फिर उनमें से किसी एक को एक तरकीब सूझी, जिससे उन्होंने 5 केले एक दूसरे में बराबर बराबर बांट लिए। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि उन्होंने आखिर ऐसा कैसे किया होगा? एक बार अच्छे से सोचिए और अपना आंसर कमेंट करिए। उन्होंने उन 5 केलों के 3-3 टुकड़े किए, तो टोटल 15 टुकड़े हो गए और एक एक ने 5-5 पीस ले ली, तो बराबर बराबर हो गए। अभी अगली paheli, इन इक्वेशन को ध्यान से देखिए। क्या आप इन्हें सॉल्व करते हुए बता सकते हैं कि लास्ट वाले इक्वेशन का आंसर क्या आएगा? इसे जल्दी से सॉल्व करिए और अपना आंसर कमेंट करिए। पहला इक्वेशन तो इजी था, 2 × 2 × 2 = 8, तो एप्पल का वैल्यू 2 है। तो सेकंड इक्वेशन में रखेंगे तो ट्री का वैल्यू 3 आएगा। अब थर्ड इक्वेशन में रखेंगे तो 2 केले का वैल्यू 4 आएगा, तो एक केले का हुआ 2। तो लास्ट इक्वेशन ऐसा बनेगा और आंसर आएगा 7। अगली paheli, इन दोनों बूढ़ी औरतों को ध्यान से देखिए। क्या आप इन्हें देख के बता सकते हैं कि इनमें से कौन सी बुढ़िया लालची है? एक बार अच्छे से देखिए और अपना आंसर कमेंट करिए।
ये सेकंड वाली लेडी लालची है, क्योंकि पहली वाली का खाना तो बन चुका है और उसने गैस भी बंद कर दिया है और वो सिर्फ खा के देख रही है कि टेस्ट कैसा है। पर दूसरी वाली लेडी तो उसमें और पानी मिला रही है ताकि खाना ज़्यादा बन जाए और वो ज़्यादा लोगों को बेच सके। तो यानी वो दूसरी वाली लेडी लालची है। इसमें आपका क्या कहना है ज़रूर कमेंट करें। और पांचों paheliyan हो गई तो अभी सबके आंसर लिख के और रोज़धन ऐप का कोड लिख के गिव अवे में पार्ट ले लीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करिए और वो बेल आइकन भी दबाइए और हमारी इन लास्ट वीडियोस को यहाँ से देखें। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए धन्यवाद।